नमस्कार, मैं हूं अंकुर सिन्हा और आप देख रहे हैं Samachar Plus का खास कार्यक्रम देश का मिजाज। लगातार हम इस एपिसोड में दिखाते आए हैं कि लोगों का क्या सोचना है, आम हो या खास हो। लगातार देश का मिजाज का खास कार्यक्रम में तमाम मुद्दों को लेकर के हम आम जनों से बात किए हैं, साथ ही साथ कई अधिवक्ताओं से बात किए हैं और सभी ने कहा है कि उनका देश का मिजाज अभी क्या कह रहा है। एक बार फिर से हम एक नए एपिसोड में आए हैं और इस वक्त हम हैं रांची में और रांची में यहाँ पर कुछ लोग हमारे साथ हैं जो फिलहाल देश का मिजाज क्या कह रहा है वो तमाम लोगों से जानेंगे, क्योंकि जिस तरीके से लोकसभा चुनाव जो है वो है और ऐसे में क्या कुछ अभी फ़िलहाल देश का मिजाज है, ये बताइए भैया कि क्या सोच रहे हैं आप?
सबसे पहले तो Samachar Plus के के माध्यम से जितने भी इस चैनल के माध्यम से जितने भी दर्शक अभी देखेंगे या देख रहे होंगे, उनको मैं जोहार करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। अब बताइए,
देश का मिजाज क्या कहता है?
देश का मिजाज एक ही नाम है, मोदी। और हम लोग देश में मोदी को देखना चाहते हैं। जिस प्रकार से ये दस साल में मोदी ने जो काम किया है, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, सभी को एक समान एक दृष्टि से, सबका साथ सबका विकास सब पर विश्वास को लेकर लेते हुए उन्होंने सभी सभी को ध्यान दिया और ये काम कर भी किया भी जा रहा है और हो भी रही है।
बात करें Jharkhand की तो रांची से संजय सेठ सांसद रहे हैं, इस बार भी वो जो है चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन अगर कांग्रेस की बात करें, यूपीए की बात करें तो उन्होंने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं, कोई उम्मीदवार रांची से अभी तक फिलहाल नहीं खड़ा किया गया है। तो क्या लगता है चेहरा नहीं है क्या कांग्रेस के पास?
बिल्कुल चेहरा नहीं है, चेहरा अगर रहता तो वो लोग अभी तक प्रोड्यूस कर दिया रहता। और सही बात है, अगर कैंडिडेट होता तो इतना लेट नहीं करता।
जो बातें सामने आ रही है, सुबोधकांत सहाय, राम टहल चौधरी, तो कतावर नेता जो हैं, सुबोधकांत सहाय ने भी रांची से लड़ा है, बीजेपी में राम टहल चौधरी रहे हैं, वो कई बार जो है सांसद बने हैं। तो क्या दोनों में अंदर कुछ कहीं ना कहीं कुछ जिस तरीके से देखने को मिल रहा है कि सीट को लेकर के कहीं कुछ दिक्कतें आ रही हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, जैसा लगता है कि आ, सीट में दिक्कतें हैं, क्योंकि देखिए पूर्व में भी सुबोधकांत सहाय जी केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं रांची से, और इधर राम टहल चौधरी जी भी यहाँ से विधायक भी रह चुके हैं और सांसद भी रह चुके हैं। लेकिन आज के डेट में मान लीजिए कि अगर रा, रामटहल चौधरी जी अगर कांग्रेस ज्वाइन कर लेते हैं, इंडी गठन में चले जाते हैं, तो हमें नहीं लगता है कि अगर मान लीजिए चला भी गया तो हाँ मतलब चला ही गया है तो उसको डिसाइड कर देना चाहिए था। आखिर डिसाइड क्यों नहीं पार कर पा रहा है? लेकिन हम लोग का क्लियर है कि संजय सेठ जी पहले से थे और अभी फिर उनको दिया गया है टिकट और निश्चित रूप से वो चुनाव जीत रहे हैं और इसमें कोई दाग नहीं है।
बड़े बड़े नेता लोकसभा चुनाव में जो है वो अपनी पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी का दामन थाम रहे हैं। क्या आम लोग के बारे में भी सोच रहे हैं ये सांसद या पूर्व सांसद?
नहीं नहीं, वो लोग तो अपना स्वार्थ बस ऐसा कर रहे हैं। वो जहाँ उनको फ़ायदा समझ में आ रहा है वहाँ कर रहे हैं। वैसा
आम जनता कैसे जो है,
आम जनता तो काम देख रही है कि जो काम कर रहे हैं उसके साथ हम लोग हैं। काम यहाँ मोदी जी का, ये तो लोकसभा चुनाव अभी है सामने, तो मोदी जी का काम राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सभी स्तर पर बहुत अच्छा रहा है। कांग्रेस का सत्तर साल का राज में भी ऐसा नहीं रहा जितना वो दस साल में किए हैं। सभी क्षेत्रों में विकास किए हैं और सभी को लेकर के वो चले हैं, सभी वर्गों के, सभी समुदाय के लोगों को। और काम भी है, काम उनका बोलता है। और अबर एकदम वो नारा पूरा देश में सब जगह है, अब की बार चार सौ पार।
लोग यहाँ पर हमारे साथ हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक एक कर बात करेंगे। सर, ये बताइए कि लोकसभा चुनाव है, क्या लगता है आपको कि क्या चल रहा है अंदर खाने में? अगर यूपीए की बात करें, बीजेपी की बात करें, सभी सीट शेयरिंग को लेकर के यूपीए ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं, तो आप आम आदमी क्या सोच रहे हैं?
आम आदमी तो अभी फ़िलहाल बीजेपी ही सोच रहा है, क्योंकि ये मोदी का जो कार्यकाल रहा है दस दस वर्षों में, तो पहले हुआ करता था गांव ग्रामीण इलाका में आवास मिलता था तो इक्का दुक्का लोगों को मिल मिलता था, और अभी तो हर घर जो भी क्षेत्र में जाइएगा, चाहे वार्ड वाइज जाइए चाहे ग्रामीण इलाका में जाइए, हर एरिया में हर क्षेत्र में मोदी जी ने आवास देने का काम किया है, शौचालय देने का काम किया है। पहले हम सोचते थे कि यही शहरी क्षेत्र में काम चल रहा है, पर हम एक दो बार मांडर की ओर चाहे सिल्ली विधानसभा की ओर हम गए तो देखे शौचालय का काम भी बहुत ज़ोरों शोर से हुआ है, आवास का काम ज़ोरों शोर से हुआ है। उसके बाद है कि सड़क तो खैर अभी दिख ही रहा है, सड़क का निर्माण भी बहुत ज़ोरों शोर से हुआ है। जैसे पहले रांची से मांडर जाने में, बेड़ो जाने में सोचना पड़ता था, पर जब से मोदी जी आए हैं उसके बाद उनका कार्यकाल में ये सड़क जो बना है, मांडर हो, गुमला हो, आपका ये टाटा रोड हो, तो ये सब का निर्माण बहुत भारी तादाद पे और बहुत स्पीड से चला है। इसी इसलिए लोग भी चाहते हैं अभी केंद्र सेंट्रल में तो मोदी को ही चाहते हैं, और स्टेट में तो खैर देख ही रहे हैं लूटपाट का चल ही रहा है। यहाँ आदिवासी आदिवासी बोल के यहाँ आदिवासी का सरकार बनाया यहाँ सभी लोगों ने मिलकर, और आदिवासी को ही चोट देने का काम किया है माननीय जो अभी होटवार में है कि ईडी के दफ्तर में नहीं पता है। तो इस तरह से आदिवासी को हमेशा बुड़बक बनाने का काम किए हैं यहाँ के आदिवासी नेता हो के आदिवासी का ही मतलब लूट खसोट में लगे हुए रहे हैं। इसलिए यहाँ भी बदलाव की ज़रूरत है Jharkhand में भी, और सेंट्रल में तो सिर्फ अभी मोदी को ही रहना ज़रूरी है।
तो कई लोगों का कहना है कि इस बार मोदी की सरकार आएगी, साथ ही साथ कई लोगों के कई अन्य राय हैं। अब कुछ लोगों से और जानेंगे। ये बताइए कि जो यहाँ के सांसद हैं, रांची के सांसद हैं संजय सेठ, एक बार फिर से उनको मौका मिला है, तो क्या आप उनके साथ हैं?
निश्चिंत रूप से हम लोग के जो है यहाँ के सांसद संजय सेठ जी निश्चिंत रूप से इस बार चुनाव में निकल रहे हैं और हम लोग हैं बीजेपी के साथ में। माननीय प्रधानमंत्री घर दिया, शौचालय दिया, आयुष्मान कार्ड के लिए पाँच लाख का हम लोग को राहत दिया,
मिला आप लोग को? आप सुविधा उठा रहे हैं?
सुविधा इनका हम लोग उठा रहे हैं, उतना पैसा गरीब आवास नहीं मिला है, लेकिन हमारे पर पहचान के आदमी को मिला है, बहुत खुशी लगा और हम लोग मोदी जी के साथ में है।
आवास मिला आपको?
कहे कि एक गरीब दुखी के घर में पाँच लाख नहीं रहता है और आयुष्मान कार्ड के माध्यम से आज बहुत गर्व के साथ में हम लोग कहीं भी ट्रीटमेंट के लिए चले जा रहे हैं। इसलिए हम लोग आभार व्यक्त करते हैं मोदी जी का और हम लोग के सांसद माननीय संजय सेठ इस बार फिर चुनाव निश्चित रूप से जीत रहे हैं और हम लोग उनके साथ हैं।
बिल्कुल, तो कई लोग जो हैं वो अपनी राय दे रहे हैं। सभी का कहना है कि चुनाव जो है वो जो है मोदी सरकार ही जो है वो निकालेगी। लेकिन क्या लगता है आपको कि इतना भरोसा क्यों है?
भरोसा है, काम किए हैं, काम कर रहे हैं, देश के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बहुत नाम हो रहा है। काम ही बोल रहा है मोदी जी का। अभी जो काम करेगा वही नाम होगा मतलब कि।
जिस तरीके से Jharkhand की राजनीति की बात करें तो संजय सेठ को मौका मिला है, लेकिन रांची से अभी यूपीए में कोई उम्मीदवार नहीं है। क्या लगता है रांची के लिए यूपीए के पास कोई चेहरा नहीं है?
वो लोग कन्फ्यूज़न में फंस गए हैं। रामटहल चौधरी ज्वाइन किए हैं, सुबोध कांत सहाय ज्वाइन किए हैं। वो लोग आपस में ही डिस्कस नहीं करने पा रहे हैं कि कैंडिडेट कौन खड़ा है। तो फिर Jharkhand के लिए क्या कर पाएंगे? जो लोग आपस में ही कैंडिडेट को ही कंफर्म नहीं कर पा रहे हैं तो Jharkhand को ऐसे भी लोग लेट हुए हैं।
अब क्या लग रहा है कि पब्लिक के पास कोई ऑप्शन ही नहीं है क्या? ऐसा ऐसा है क्या?
ऑप्शन है, मतलब कि संजय सेठ जी को फिर मौका मिला है, अच्छा ही अच्छी बात है और काम करेंगे।
हम लोग को भरोसा है, विश्वास है।
तो यहाँ पर कई लोग हैं, उनसे जानेंगे। ये बताइए कि कुछ लोग कह रहे हैं कि रांची से बीजेपी जो है वो लोकसभा क्षेत्र से, रांची लोकसभा क्षेत्र संजय सेठ को प्रत्याशी बनाया है, दोबारा बनाया गया। यूपी अभी तक अपने प्रत्याशी नहीं रांची से खड़े किए हैं, तो क्या ऑप्शन नहीं है लोगों के पास? अब तो लग रहा है ऐसा।
पर ऑप्शन तो सभी के पास होता है, पर हमारा ऑप्शन तो संजय सेठ है। ऑप्शन तो हर पार्टी के पास है, पर हम लोग का ऑप्शन संजय सेठ हैं और वही जीतेंगे और वही बनेंगे भी, इसमें कोई दो मत नहीं है। जो है सो है, दूसरा तीसरा बात नहीं होगा। ऑप्शन सबके पास रहता है, आपके पास है, मेरे पास है, सब पार्टियों के पास है, पर हमारा ऑप्शन संजय सेठ है और वही जीतेंगे भी। निर्विरोध जीत सकते हैं, कोई ठीक नहीं है, पर जीतेंगे वही।
जिस तरीके से अभी Jharkhand की राजनीति चल रही है, कई नेता जो हैं वो दूसरे पार्टी में शामिल हो जा रहे हैं, अपने फ़ायदे के लिए ही अमूमन शामिल होते हैं, क्या लगता है जनता कंफ्यूज है?
कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। जिसके पास वो क्या है कि कभी कोई कुछ बोलता है कि आप मेरे पास आ जाइए, मैं आपको ये कराऊंगा वो कराऊंगा, तो सब लोग उधर ढलेंगे ही। जिधर ढलान होता है ढल जाते हैं लोग, पर चढ़ाई तो हम लोग के पास है ना, हम लोग चढ़ाई चढ़ चुके हैं, ढलान की तरफ नहीं ढलेंगे, हम लोग चढ़ाई चढ़ चुके हैं, हम लोग बहुत ऊपर हैं। उन लोग को ऊपर चढ़ने के लिए सोचना पड़ेगा, जो लोग ढल जाएंगे हम ऊपर चढ़ने के लिए सोचना पड़ेगा।
जनता चढ़ाएगी।
हाँ, जनता चढ़ाएगी वहाँ से। हम लोग चढ़े हुए हैं, हम लोग तो टॉप पे खड़े हैं, हम लोग को नीचे क्या जाए, क्यों जाए हम नीचे? नीचे वो लोग जाते हैं जो बेबस होते हैं, अरे लुढ़कना ही होगा यार, हम लोग तो ऊपर खड़े हैं, कोई ये नहीं है, हम लोग ऊपर खड़े हैं, हम लोग जीतेंगे।
बिल्कुल, देखिए किस तरीके से लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा हुआ है। सभी का कहना है कि जिस तरीके से मोदी सरकार जो है वो Jharkhand और अन्य शहरों के बारे में सोच रहे हैं, विकास कर रहे हैं, तो ऐसे में मोदी इनकी पहली पसंद है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ होता है। फिलहाल हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर आपसे रूबरू कराएंगे कुछ लोगों से और जानेंगे देश का मिजाज क्या है। तो एक बार फिर से देश का मिजाज में आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले हमने दिखाया कि किस तरीके से लोगों का देश का मिजाज क्या कह रहा है और साथ ही साथ लोगों ने अपनी कई राय दी हैं। हमारे साथ इस वक्त कुछ महिला भी हैं जो यहाँ पर बताएंगी कि उनको क्या परेशानी हुई थी, क्या हो रही है, क्या कुछ परेशानी है चाची?
हम लोग का तो अभी जब से मोदी आया है तो परेशानी नहीं है, नहीं है बिजली है, पानी थोड़ा थोड़ा नल का पानी में दिक्कत होता है तो उसके लिए बोरिंग पानी कर दिए हैं, तो हम लोग को सुविधा ही हो रहा है, बाथरूम पैखाना हर चीज़ का सुविधा है।
अच्छा, आपका सांसद संजय सेठ जो हैं वो आए आए हैं कभी यहाँ?
संजय सेठ का तो मतलब बताने से तो जानेंगे, लेकिन आबे किए होंगे, ऐसा बात नहीं है कि नहीं आए हैं तो बात नहीं है, काहे कि वो भी साथ देते हैं।
संजय सेठ।
अभी कोई परेशानी नहीं, पानी बिजली सब है?
हम लोग का अभी कोई चीज़ का परेशानी नहीं है। अभी रोड भी कचरा होता था, अभी रोड वोड सब चीज़ हम लोग का बहुत सुविधा है हम लोग का।
चाची झूठ बोल रही हैं कि सच?
सच बोल रही है सच बोल रही है जो सही में।
हाँ? सही में ना? आप लोग को है पानी बिजली?
हाँ है है।
हम्म?
बोरिंग लगा हुआ है नल में पानी दे रहा है सप्लाई।
अच्छा, कौन है आपका सबसे अच्छा फेवरेट नेता?
मोदी है वो किए हैं हम लोग के लिए तो।
हैं? मोदी है। कोई परेशानी है चाची आपके मोहल्ला में?
कोई परेशानी नहीं है और मोदी सरकार हमको पैर टूट गया, हमको बहुत सा मदद किया और अभी थोड़ा सा ठीक है और थोड़ा सा चल रहे हैं इसको लेके। मोदी सरकार हमको लिए बहुत किया, पैर टूट गया हॉस्पिटल में पैसा दिया हमको, बहुत कुछ किया।
हाँ,
और यहाँ बस्ती में कोई चीज़ का कमी नहीं है। हमको मोदी सरकार बहुत किया, बहुत इतना किया ना कि मन खुश।
आप क्या बोलेंगे मोदी सरकार की कांग्रेस?
मोदी सरकार है मोदी सरकार का खा मिला।
घर उर मिला आपको, आवास उवास मिला है? तब काहे मोदी सरकार?
का करे तभियो मोदी सरकार नहीं मिला तभियो <laughs> वही दे रहा हाँ हाँ ऐसे ही।
मिले तो भी, नहीं मिले तो भी, हैं? काहे ऐसा? कुछ तो मिलेगा ना आपको?
मिलेगा काहे जब मिलेगा तब मिलेगा अभी तो नहीं मिला है।
नहीं मिला।
ठीक है नहीं।
इंतजार है कि मोदी सरकार दोबारा आएंगे तो फिर से आपको मिल सकता है,
हाँ एकदम मिल सकता है।
पेंसन उनसन मिल सकता है।
मिल सकता है।
अभी नहीं मिला है।
ये देखिए कॉन्फिडेंस लेवल इनका, पेंशन नहीं मिला है, आवास नहीं मिला है, लेकिन इनका कहना है कि मोदी सरकार जब दोबारा आएंगे तो इन्हें पेंशन भी मिलेगा, आवास भी मिलेगा, लेकिन अभी फ़िलहाल मिला नहीं है। तो तमाम लोगों के देश का मिजाज है, तमाम लोगों की अपनी अपनी राय है। एक महिला से बात हो रही थी, वो बोली कि ना पेंशन मिला है ना आवास मिला है, लेकिन मिल सकता है मोदी सरकार आएंगे, आस है।
नहीं नहीं, मिला ही है सबको, करीब करीब मिला है। कुछ लोग हो सकता है किसी कारण बस अगर छूटे हुए होंगे तो मिलेगा, सबको मिलेगा, क्योंकि मोदी जी विकास तो सभी स्तर पर किए हैं, नेशनल, इंटरनेशनल और सभी जाति सभी संप्रदाय में। क्योंकि ऐसा ये पहली बार हुआ है कि हम लोगों के देश में ऐसे कोई प्रधानमंत्री मिले हैं जो 24 घंटा एकदम वर्क में लगे हुए रहते हैं, कोई छुट्टी उट्टी नहीं, जब देखिए काम में लगे हुए हैं। और यही है उनका मकसद कि भाई गरीब को हमको गरीबी से ऊपर उठाना है। अभी आप देखिए, अभी फिर हाल फिलहाल उनका एक योजना आने वाला है कि लखपति दीदी बनाने का, सभी को इतना दो करोड़ या समथिंग कुछ ऐसे बोले हैं कि इतने लोगों को हमको लखपति दीदी बनाना है। तो उनके काम से जनता प्रसन्न है और खुश है, इसी के लिए उनको आना अगर एकदम तय है, कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं है। ये जनता का चुनाव है, ये मोदी जी का नहीं। और हम लोग कैंडिडेट नहीं देखते हैं, कैंडिडेट संजय सेठ है या कौन है, हम लोग सीधा टारगेट लेकर के चल रहे हैं मोदी जी। वोट जो दिया जाएगा वो मोदी जी को।
उन्हीं के नाम पर जाएगा।
संजय सेठ को फायदा है।
संजय सेठ को क्या, संजय सेठ तो फायदा तो वो भी काम किए हैं, लेकिन हम लोग मेन उनको लेकर के चलते हैं, चूँकि वहीं से योजना जो भी आएगा वो तो पीएम के द्वारा आएगा ना, उसको अमल में ये लाएंगे, ये है।
सुजीत जी, ये बताइए कि चुनाव जो है वो साफ देखने को मिल रहा है कि आने वाले दिनों में किस तरीके से जो रुझान आ रहे हैं, लेकिन इन्हीं सब के बीच अगर बात करें जिस तरीके से ईडी जो है वो लगातार दबिश बनाई हुई है, अरविंद केजरीवाल जेल में हैं, पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren जेल में हैं, कल्पना सोरेन जो है वो राजनीति में उतरी है, कितना असर पड़ेगा बीजेपी?
कुछ असर नहीं पड़ेगा। ठीक है, मैं मेरा कहना है कि अगर मान लीजिए ईडी है, ईडी हो या चाहे चाहे कानून हो, कोई भी चीज़ है, मान लीजिए कि अगर जो गलत किया है, जो गलत किया है, जो गलत किया उनको सज़ा मिलेगा, चाहे वो पब्लिक हो चाहे भाई मुखिया हो शहर का, कानून तो सबके लिए एक समान है। अब मान लीजिए कानून अगर किसी को अंदर करता है या पकड़ कर रखता है तो वो कोई ऐसे ही किसी को नहीं पकड़ कर रख सकता, आम जनता को पकड़ कर रख सकता है और ना ही किसी मुखिया को पकड़ कर रख सकता है। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गलत पाया होगा तभी रखा होगा, ऐसे तो नहीं रख सकता है किसी को। और रह गई मान लीजिए कल्पना सोरेन जी अभी जैसे जिस तरीका से मान लीजिए प्रचार प्रसार कर रही है, ठीक है, उसको अपना पति, उनका किन्हीं का पति भी अगर मान लीजिए जाता है या परिवार का अगर कोई लोग जाता है जेल तो थोड़ा सा रहता है दुख रहता है, लेकिन उस परिवार
सोरेन परिवार क्या टूट गया है, बिखर गया है? जिस तरीके से सीता सोरेन बीजेपी का दामन थाम ली है, कल्पना सोरेन के ऊपर गाज गिरा हुआ है, वो चुनावी मैदान में है, hemant soren जेल में है, क्या ऐसा लग रहा है कि उनके परिवार को नज़र लग गई है?
नहीं नहीं, नज़र क्या लगेगा, जो गलत किया वो जाएगा सलाखों के पीछे, वैसा कोई बात नहीं, क्या नज़र लगना, काम करने के लिए आपको भेजा गया था, आप काम कीजिए। यहाँ तो हम लोग आए दिन पेपर में देख रहे हैं।
अच्छा, बीजेपी के 25 नेता थे, उन पर भ्रष्टाचार का आरोप था, 25 नेता जो हैं वो बीजेपी में शामिल हो गए, वो जो है यूपीए में थे, शामिल हो गए, जिसमें से 23 को राहत मिल गई। भ्रष्टाचार का जो आरोप लगा था 23 को राहत, क्या इनको भी उसी तरीके से करना चाहिए था क्या?
नहीं, अगर मेरा तो कहना है कानून सबके लिए एक समान है और हम इसी पर विश्वास करते हैं। अगर मान लीजिए
ऐसा सब बोलते हैं, जनता ही कह रही थी, सूत्रों के हवाले से खबर आ रही थी कि hemant soren दिल्ली भी गए थे, बीच में बीजेपी के आला अधिकारियों से, आला नेता, बड़े बड़े नेता से बात भी की थी उन्होंने, लेकिन बात नहीं बनी थी, ऐसा है क्या?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, ये सब गलत है, वैसा कोई बात नहीं है। बीजेपी अकेले अपने दम पर तैयार है और किसी का उसको ज़रूरत की ज़रूरत आवश्यकता नहीं है।
बिल्कुल, कुछ लोग और हैं, उनसे बात करेंगे। भैया ये बताइए कि अब चुनाव का माहौल आ गया है, कितनी उत्सुकता है, कैसे आप लोग चुनाव जो है, गर्मी भी काफ़ी रहेगी, तो क्या कितने बजे आप लोग निकलिए? एकदम सुबह सुबह जाइएगा क्या?
हम लोग सुबह सुबह सब उठेंगे और सबसे पहले वोट देंगे, उसके बाद ही कुछ दूसरा काम।
प्रचंड गर्मी रहेगी तो कई लोग हो सकता है घर से नहीं निकले।
गर्मी से घर से नहीं निकलेंगे, सभी लोगों को एक बार तो जागरूक करना ज़रूरी है, क्योंकि ये साल भर पाँच साल में एक बार ये ऐसा त्यौहार आता है जो कि लोगों को बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए। अपना नेता चुनने का एक मौका मिलता है तो बढ़ चढ़ के निकलना चाहिए। गर्मी ठंडा बरसात तो आती ही जाते रहती है, तो ये त्यौहार जो है पाँच साल के बाद आती है, इसलिए गर्मी ठंडा तो प्रत्येक साल आती है, इसलिए बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए लोगों से मैं यही अपील करता हूँ।
बिल्कुल बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना चाहिए। लोग अपनी अपनी राय दे रहे हैं और हमने आपको दिखाया कि किस तरीके से लोगों का मिजाज है चुनाव को लेकर के, देश का मिजाज है चुनाव को लेकर के, चाहे महिलाओं महिलाएं हैं चाहे आम लोग हैं, वो तमाम लोगों का कहना है कि आने वाले चुनाव में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और अपने जो भी प्रत्याशी जो रांची लोकसभा से खड़े हुए हैं उनको वोट ज़रूर करेंगे। फिलहाल देश के मिजाज में बस इतना ही, आगे भी हम आपको दिखाएंगे और लोगों का मिजाज ज़रूर आपको बताएंगे। अपने सहयोगी नवल किशोर के साथ अंकुर सिन्हा, Samachar Plus, ranchi.